Hi friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी टेट एग्ज़ाम के बारे में। जी हाँ दोस्तों, छात्रों का लगातार कमेंट आ रहा था कि सर जो तेईस जनवरी को यूपी टेट का एग्ज़ाम होने वाला है वह होगा कि नहीं होगा, कि पोस्टपोन कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में पूरा डिटेल से हम बात करेंगे यूपी टेट एग्ज़ाम को लेकर के। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कि जो तेईस जनवरी को आपका यूपी टेट का पेपर होने वाला है वह होगा कि नहीं होगा, कि पोस्टपोन कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड देखिए, अभी तक जो न्यूज़ निकल करके आ रही है उसके हिसाब से जो यूपी टेट की आपकी परीक्षा है वह लगभग हंड्रेड परसेंट होगा। जी हाँ दोस्तों, आपका एग्ज़ाम लगभग हंड्रेड परसेंट कंडक्ट कराया जाएगा। अभी तक जो है कि यूपी टेट की तरफ से कोई भी ऑफिशियल नोटिस वगैरह नहीं आई है जिसमें कि यह कहा गया है कि हो सकता हो कि पोस्टपोन वगैरह करा दिया गया हो। बहुत से स्टूडेंट लगातार जो है कि ट्विटर पर भी ट्वीट कर रहे हैं कि जो यूपी टेट का एग्ज़ाम है उसको कैंसिल कराया जाए, नहीं तो जो है कि कोरोना काफ़ी तेज़ी से बढ़ेगा, जिससे कि जो स्टूडेंट एग्ज़ाम देने जाएंगे वो भी कोरोना संक्रमित हो जाएंगे और जब वह घर पर आएंगे तब भी जो है कि उनके घर वाले कोरोना संक्रमित हो जाएंगे। ऐसा जो है कि ट्वीट लगातार स्टूडेंट ट्विटर पर कर रहे हैं। लेकिन फ्रेंड्स, अभी तक कोई भी यूपी टेट की तरफ से नोटिस नहीं आई है कि कोरोना की वजह से हो सकता हो कि टाल दिया जाए। तो फ्रेंड्स, अभी आप जो है कि हंड्रेड परसेंट मानिए कि आपका जो यूपी टेट की परीक्षा है वह कंडक्ट कराई जाएगी। अभी आप देख लीजिए कि मात्र दो से तीन दिन का समय बचा हुआ है। अगर यूपी टेट की परीक्षा को कैंसिल करना होता तो अभी तक जो है कि यूपी टेट की तरफ से नोटिस आ गई रहती, लेकिन फ्रेंड्स अभी तक कोई नोटिस नहीं आई है। तो इतना कंफर्म है कि आपका जो तेईस जनवरी को यूपी टेट का एग्ज़ाम होने वाला है वह होगा। तो फ्रेंड्स, आप अपनी तैयारी बना के रखिए, आपका हंड्रेड परसेंट एग्ज़ाम होगा। तो फ्रेंड्स, चलिए मिलते हैं अगले एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए।